तो शुरू करते हैं anime टाइम का नाम लेकर। सब्सक्राइबर आजकल आ नहीं रहे मेरे पास ज़्यादा, तो यार जो भी video देखने आ रहे हो भाई लोग, बहन लोग, सब्सक्राइब वगैरह कर दिया करो। और कुछ लोग बोल रहे थे कि मेरी शादी वगैरह, अरे अभी नहीं करना है अपने को। और कुछ लोग बोल रहे थे कि जियान को जो थर्ड होली फ्लेम है उसके बारे में कब पता चला था, तो भाई लोग मैंने बताया है, एक लोग कह रहे हैं कि मैंने बताया ही नहीं है। तो जियान को उसके मैप के फ्रेगमेंट्स मिले थे। पहला उसको जुआनलिंग कॉन्टिनेंट में उसके बेटे से मिला था, किंग जुआनलिंग के। ऐसे करके उसको दो तीन फ्रेगमेंट मिल गए थे। लास्ट में उसको जो फ्रेगमेंट मिला था किंग जो xaio क्लैन के लीडर हैं उनसे मिला था और पूरा इन्फॉर्मेशन भी मिल गया था। खैर ये सब तो हो गई बातें, अब आगे बढ़ते हैं। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि अब इधर जियान वगैरह फाइनली इसको डेमन वेल दिखती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है क्योंकि जो थर्ड होली फ्लेम है उसे खाने के लिए इसे इस डेमन वेल का कोर चाहिए था। अब आगे, अब इधर जियान ने जब अपना पर्पल फ्लेम का क्रिस्टल निकाल दिया तो डेमन वेल भी एक बार को जियान को घूरने लगती है और ये भी थोड़ा ज़्यादा सीरियस हो जाती है। अब इधर xuner जो रहती है अपने गोल्डन फॉर्म फ्लेम का जो वो नाइन क्रॉलिंग अटैक था, क्रो अटैक, उसे यूज करने लगती है। अब जियान जब देखता है डेमन वेल पहले से ज्यादा खतरनाक होते जा रही है तो ये होली फ्लेम का जो ओरिजिन टेक्निक था उसे यूज करने लगता है। और इसके अंदर एक अलग ही फिलहाल किलिंग इंटेंट भर चुका था। अब इधर ये इसका अटैक आ रहा होता है और xuner अपने गोल्डन नाइन फ्लेम अटैक अटैक से इस अटैक को ब्लॉक कर रही होती है और जियान यहाँ पर अपना जो होली फ्लेम क्रिस्टल का अटैक था उसे तैयार कर रहा था। और इस दौरान xuner जो रहती है इस अटैक को लगभग ब्लॉक कर देती है वेल के। और उधर जियान भाई अपना वो जो डियर वाला फिगर था इसके पर्पल क्रिस्टल में, फाइनली यहाँ पर उसका फैंटम पावर बाहर आता है और इसके दो सींग को भी साफ देखा जा सकता था। इधर ये जो ब्लैक डेमन वेल रहती है इसने यहाँ पर एक वॉर्टेक्स क्रिएट कर दिया था ब्लैक होल का। इसे देख करके इस डियर के, अपन इसको हिरन ही बोलेंगे, तो हिरन के एक पावरफुल ग्रीन ऑरा निकलती है और तुरंत इसके ब्लैक होल को कोलैप्स करवाने लगती है। और इस ग्रीन ऑरा से मानो यहाँ का जो पूरा माहौल ही था लाइफ से भर गया हो, पेड़ वगैरह भी इस समय काफी खुश हो जाते हैं क्योंकि यही तो था गॉडेस याओजी का पावर। डेमन वेल जब देखती है इसका जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ब्लो था ये ब्लैक होल टाइप अटैक, ये तुरंत ही गायब हो जाता है, तो ये भी चौंक जाती है। फाइनली ये जियान की तरफ देखती है, कहती है कि होली मार्क, ये कहती है तुम होली मतलब पैटर्न कैसे बना सकते हो होली फ्लेम से, ये टेक्निक तो लॉस्ट हो चुका है। जियान के पीछे इस समय होली पैटर्न जो पांच रंग के उग जाते हैं पांचों फ्लेम के कारण। अब इस दौरान जियान अपने ड्रैगन पावर की मदद से और इस होली पैटर्न की मदद से इस डेमन वेल पर अटैक कर देता है और इस वेल के मतलब मुंह से इसका डेमन कोर फाइनली बाहर आ जाता है। अब क्योंकि इसका जो डेमन कोर बाहर आ गया तो ये डेमन वेल धीरे धीरे अब गायब होने लगती है। जियान के पास ये पर्पल फ्लेम आया था तो इसमें गॉडेस याओजी का पावर मिक्स था क्योंकि इस होली फ्लेम को ये शायद कई सालों से यूज कर रही थी, हजारों सालों से। अब इसके बाद जियान तुरंत ही xuner को पकड़ता है, इस डेमन कोर को लेकर ये यहाँ से निकल जाता है। अब ये लोग आगे ही बढ़ रहे थे तभी यहाँ पर एक आवाज आती है, काफी अच्छा टेक्निक है तुम्हारे पास कि एक बैरियर बना लो और यहाँ पर किसी को भी मार दो। और तुरंत ही जियान ने जो बैरियर, बैरियर बनाया था इसे एक पावरफुल फोर्स तुरंत ही क्रैश कर देता है। जियान भी तैयार था, इसके ड्रैगन स्केल्स फिर से बाहर निकल जाते हैं ताकि इस बंडे का जो ये अटैक था इसे ये रजिस्ट कर पाए। ये थीन फिगर जियान की तरफ देखता है और कहता है तो xaio फैमिली के मेंबर हो तुम, और ये बंदा कहता है तुम लोग आ ही गए हो तो तुम्हें में से मतलब यहाँ से कोई भी बच के नहीं जा सकता। पर जियान तुरंत ही वो जो गोल्डन पर्ची इसको मिली थी इसे निकालता और यहाँ से गायब हो जाता है। थोड़ी देर में ये लोग वुफू मैंसन की तरफ आ जाते हैं। यहाँ पर आने के बाद जियान भी हैरान था, यहाँ का जो ग्राउंड था काफी ज्यादा ब्रोकन था, मतलब एक भयंकर बैटल यहाँ पर लड़ा गया होगा।
अब यहाँ पर जो यहाँ के पहले डेमन स्लेयर थे, डेमन स्लेयर किंग जो युवान, उनकी वाइफ का भी एक मूर्ति था, पर इनके बारे में फिलहाल जियान वगैरह को ज्यादा पता नहीं था। पर जियान मतलब मन ही मन इनको काफी रेस्पेक्ट दे रहा था। यहाँ पर जियान का सोल पावर भी कुछ खास काम नहीं कर रहा था। अब फिर से गोल्डन लाइट को यूज करता है, जो पर्ची मिला था और वहां से एक पासेज बनता है। इस पे ये खड़ा होके कहीं दूर निकल जाता है और इस पासेज के अंत में एक इल्यूजनरी फिगर को दिखाया जाता है। इनको लगता है शायद डाकियांग गोंग से लोग फाइनली यहाँ पर आ गए हैं। जियान इन्हें देखता और हैरान हो जाता है, ये जो युवान यानी कि डेमन स्लेयर किंग ही थे। ये जियान को देखते ही कहते तुम कोई भी हो, मैं काफी लंबे समय से वेट कर रहा हूँ, मेरी आखिरी ही इच्छा है और अगर तुम उसे पूरा करते तो यहाँ पर जो भी चीज़ है तुम्हें मिल जाएंगी, नहीं तो यहाँ पर तुम्हारे साथ जो भी लोग आए हैं फिर बच नहीं पाएंगे। अब यहाँ पर जब जियान देखता है तो एक एविल फॉर्मेशन मास्टर का मूर्ति टाइप बना हुआ था, इनका नाम लू लुआन था। और ये लू लुआन जो थी बैटल फॉर्मेशन मास्टर में ये टॉप लेवल की मानी जा सकती थी। ये मतलब एक टाइम में चौवालीस लाख सॉरी चार लाख चालीस हजार कोर इंक्रिप्शन बना सकती थी। तो ये कोई एविल नहीं थी, ये बेसिकली जू युवान की वाइफ थी। इनका एकमात्र प्यार, इन्हीं का नाम लू लुआन था। और लू लुआन के बारे में जू युवान कहते हैं वो अभी भी जिंदा है। अब जियान भी ये जो बर्फ के समान मूर्ति था लू लुआन का, उसकी तरफ देखने लगता है। इसे फिलहाल कुछ समझ में नहीं आ रहा था। और इस समय जू युवान जियान को बताते हैं मैं अपनी वाइफ को बचाने के लिए ही अपने टेरिटरी से भी बाहर यानी एक एविल किंग के पूरी फैमिली को खत्म कर दिया था और मेरी वाइफ मतलब एक कोर इंक्रिप्शन ऑफ लाइफ इकट्ठा करने के चक्कर में वहां चली गई थी, पर मैंने उसको बचा तो लिया फिर, लेकिन जब ये मुझे मिली तो ये ऐसी हो गई थी। आने के बाद वो ठीक थी, पर उनकी बॉडी पे शायद एक घोष मार्क था और धीरे धीरे समय के साथ ये ऐसी हो गई। फिर ये कहते हैं मतलब ये मिशन इन्होंने टियान कियान को दिया हुआ था और उसने भी पूरा नहीं किया, मतलब डाकियांग गोंग वालों ने मेरे साथ जो बॉन्ड था उसे भी तोड़ दिया। पर जियान इन्हें बताता है कि वो भी शायद मारी जा चुकी हैं। ये सुनकर के जू युवान थोड़ा सरप्राइज हो जाते हैं और जूनियर भी इनको मतलब यही बात समझाती है कि आप जो सोच रहे हो वैसा नहीं है। उसके बाद ये तुरंत ही जू युवान जूनियर की तरफ देखते हैं और कहते हैं मतलब तुम्हारे पास भी नाइन प्रोफाउंड फायर लॉर्ड का इनहेरिटेंस है। ये काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। जू युवान फील कर सकते थे कि जियान के पास होली फ्लेम है और जब जू युवान मरे थे तो ये बताते हैं ये उनका स्ट्रेंथ उस समय फिफ्थ स्टार रिइंकार्नेशन पर था और ये कहते हैं जिससे हारे थे ये शायद तीन चार लोगों ने मतलब एविल क्लैन के जो रेड रैंक के किंग होते हैं इन्होंने अटैक किया था, शायद वो बंदा और भी हाई लेवल पर जा चुका होगा वो रेड किंग। उसके बाद ये यहाँ से गायब होने लगते हैं और ये जियान को मतलब एक नई जगह पर मानो भेज दिए हो। यहाँ पर आने के बाद जियान को एक क्रिस्टल टाइप दिखता है और इसमें काफी मिस्टीरियस पावर था और ये फॉर्मेशन का पावर था। अब जियान यहाँ पर अपने नी गोंग वांग यानी कि कोर इंक्रिप्शंस को एक्टिवेट करता है। अब वैसे भी जो युवान ने जियान को एक ही काम दिया था, लू लुआन को बचाने का, और इसके सामने वही क्रिस्टल स्टैचू था लू लुआन का, और ये अपने कोर इंक्रिप्शन के पावर को इनकी तरफ भेजता है। पर जैसे जियान अपने पावर को भेजता है ये कुछ गलत ही फील करता है, ये जूनियर को दूर ढकेल देता है और यहाँ पर जो कई सारे क्रिस्टल ब्लॉक्स थे जियान को चारों तरफ से घेर लेते हैं। मानो इसके चारों तरफ इसे पानी ने घेर लिया हो, इसके वेन्स वगैरह मानो फटी जाएंगे, अलग ही लेवल का इसको पेन होने लगता है। और ये जो क्रिस्टल केस था जहां पर शायद लुलुवान थी, ये जियान के पूरे पावर को धीरे धीरे एब्जॉर्ब करने लगता है। अब इस दौरान जियान सामने देखता है और मानो धीरे धीरे बेहोशी में जाने लगता है। तभी इसका जो इमॉर्टल फ्लेम था इसे इसके बॉडी से बाहर निकलता है और इसे प्रोटेक्ट करने लगता है। मानो ये इसके लिए एक टेस्ट था और ये तुरंत एक दूसरे स्पेस में भेज दिया जाता है। अब इसका जो भी पावर था पहले जैसा ही हो चुका था, रिकवर हो चुका था और यहाँ मतलब पूरे तरह से अंधेरा ही था। और इस समय ये फील करता है इसका जो कोर इंक्रिप्शन है ये अभी भी आधा था अगर आपको याद हो तो, और इसमें एक अलग ही लेवल का फ्लक्चुएशन हो रहा था और जो बाहर से इसको एक पावर फील हो रहा था ये इसके कोर इंक्रिप्शन के जैसा ही पावर फील करा रहा था। इसके सामने एक पिच ब्लैक कलर का रून था, मतलब कि पावर ऑफ एविल, और ये एक तलवार का रूप लेता है ये पिच ब्लैक ऑरा और जियान की तरफ काफी तेजी से बढ़ने लगता है। जियान के तुरंत ही पांचों होली फ्लेम बाहर निकलते हैं और इस तलवार को जो कि पिच ब्लैक ऑरा से भरा हुआ था इसे सप्रेस करने लगते हैं। अब इस दौरान जियान अपने होली मार्क को भी यूज करता है और ये डायरेक्टली आगे ये जो मिस्टीरियस ब्लैक रून था उसकी तरफ बढ़ता है और इसे पकड़ के इसके अंदर जो भी एविल एनर्जी था ये इसे प्योरीफाई करने लगता है। और थोड़ी समय में जियान की इस होली फ्लेम पैटर्न के कारण पूरी एविल ऑरा इस रून में जो थी खत्म हो जाती है। और जो बाहर में वुफू पैलेस में वो लुलुवान का जो बॉडी था जो क्रिस्टल फॉर्म में था उसमें से भी थोड़ा बहुत ब्लैक ऑरा पॉइजनस ऑरा बाहर निकल जाता है। अब जियान भी यहाँ से बाहर आ जाता है। जूनियर इसे देख के फाइनली खुश हो जाती है। जियान इसे बताता है कि ये इस कोर ऑफ द फॉर्मेशन में एंटर कर गया था और इसने फाइनली इस फॉर्मेशन को ब्रेक कर दिया है। उसके बाद जियान का नजर लुलुवान के जो क्रिस्टल बॉडी थी उस पर जाता है और इस समय ये भी अब जाग चुकी थी। जियान इन्हें बताता है कि एल्डर झू युवान के कहने पर उनकी आखिरी इच्छा थी तो मैंने आपको बचाया है, और इनको इस समय ये प्रणाम टाइप करता है। और इन लेडी के फोरहेड पर एक रेड रून्स टाइप मतलब पैटर्न चमक रहा था। ये जियान के जो क्लैन पैटर्न है उसके टाइप ही दिख रहा था। अब लुलुवान को क्योंकि इनका मेमोरी काफी लंबे समय से सील था तो इन्हें याद आता है जू युवान के बारे में और इनको याद आता है कि जू युवान जब इनसे मिले थे पहली बार तो उन्होंने बोला था कि मैं इस दुनिया में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बनूंगा और हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। और उन्हें याद आता है कि दो रेड किंग से अकेले जू युवान फाइट किए थे और इन्हें प्रोटेक्ट किए थे उस टाइम, और इस समय इनकी आंखों में आंसू भी थे। अब लुलुवान थोड़ी देर बाद शांत होती हैं और जियान को फिलहाल थैंक यू बोलती हैं। और जियान इनसे कहता है कि मतलब एल्डर जू युवान ने मुझे बोला था कि ये स्पेस बाहर का है तो आप हमारे साथ अंदर चलिए, कहने का मतलब कि डाकियांग गोंग में लौट चलिए। पर लुलुवान जाने को तैयार नहीं थी कि इन्हीं की वजह से जू युवान मारे गए। अगर ये कोर इंक्रिप्शन ऑफ लाइफ लेने नहीं जाती तो ऐसा कुछ हादसा होता ही नहीं। और इस दौरान इनके पास वो जो रेड रून था उसे ये बाहर निकालती है और ये जियान की तरफ उछाल देती हैं और जियान के बॉडी से भी इसका कोर इंक्रिप्शन अपने आप बाहर निकलता है, यानी कि नी गोंग वांग। और ये बताती है कि जो कोर इंक्रिप्शन है इसको शेन डोंग कहते हैं और शायद ये जो तुम्हारी बॉडी में है और ये ये एक ही जगह से निकले हुए हैं। और ये कहती मुझे लगा नहीं था कि ये दोनों मिल जाएंगे और ये पूरा हो जाएगा। इस दौरान लुलुवान भी स्माइल करती हैं और अपने बॉडी से जो इनका रेड रून का कनेक्शन था उसे काट देती हैं, पर इसकी वजह से काफी वीक हो जाती है, पर इन्हें कोई पछतावा नहीं था। जियान इनको मना करता है। ये वैसे हो गया जैसे कोई बंदा अपनी बॉडी से होली फ्लेम निकाल करके बाहर दे दे। ये जियान से पहले कहती है फिलहाल इसे एब्जॉर्ब करो, जो भी तुम्हें पूछना है मैं बाद में बता दूंगी। और ये कहती मुझे नहीं लग रहा है कि तुम बस इसी काम के लिए आए थे, तुम्हारा पर्पज कुछ और होगा। पास्ट में जियान का जो लेवल था बैटल फॉर्मेशन मास्टर में वो इमॉर्टल मास्टर कहा जा सकता है और शायद इस बार ये प्रमोशन के साथ हेवनली मास्टर बन जाए, क्योंकि इसका अब नी गोंगवांग पूरा होने वाला था। पर इसमें रिस्क था, मानो ये दोनों कोर इंक्रिप्शंस एक दूसरे को निगलने की कोशिश कर रहे हो।
इनका मेन मकसद फ्यूज होना चाहिए। और लीलुआन कहती है इसको इंटीग्रेट कैसे करना, मिलाना कैसे है, ये मैं तुम्हें नहीं बता सकती, मतलब इसमें तुम्हारी मैं हेल्प नहीं कर सकती। अब जियान यहाँ पर अपने स्पिरिचुअल पावर से इन्हें फ्यूज करने की कोशिश शुरू कर देता है और इस दौरान लूलुआन जो रहती हैं जुनेर को भी एक स्क्रॉल पकड़ाती हैं। इसमें से गोल्डन लाइट निकल रहा था। ये कहती हैं जियान की तरफ देख के, ये बंदा वर्ल्ड में टॉप पर रहेगा, मुझे देखकर लग रहा है, और मैं जितना देख पा रही हूँ तुम भी इससे पीछे नहीं रहना चाहती हो। और जो झू युवान मास्टर का इनहेरिटेंस था ये जुनेर को दे देती हैं। अब ये इन दोनों से कहती हैं, जियान तो वैसे भी फोकस कर चुका था, जुनेर से भी कहती है तुम्हारे जो भी प्रश्न है फिलहाल पहले तुम कल्टीवेट कर लो, बाद में मैं बता दूंगी। अब जुनेर भी इधर क्रॉस लेकर बैठ जाती है। जुनेर भी समझ जाती है ये जो झू युवान का कल्टीवेशन टेक्निक था, ये ड्रैगन गॉड अगर कोई बंदा यूज कर रहा है तो नहीं यूज कर सकता है, नहीं तो दोनों में कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा। अब इधर जियान को दिखाया जाता है, शुरुआत में जितना भी कोशिश करता है ये इन दोनों कोर इनक्रिप्शंस को पूरा नहीं कर पाता है और फाइनली ये फील करता है उसमें से एक एरी ऑरा निकल रही है और एक दूसरे स्ट्रेंज स्पेस में फिर से पहुंच जाता है। और ये स्पेस था कोर इनक्रिप्शंस का, ये जगह जाओ जो भी था, यहाँ पर स्पिरिचुअल पावर अलग ही लेवल पर था और ये मानो जियान के पावर को सप्रेस कर रहा हो। अब जियान के बॉडी में जो भी पावर्स थे इसके, यानी कि जायोक्लैन टैटू का, इसका फाइटिंग सोल या डेविल्स क्यूब या ड्रैगन गॉड ट्रांसफॉर्मेशन, ये फिलहाल किसी को यूज नहीं कर पा रहा था। तभी जियान देखता सामने में एक ब्लैक होल टाइप बन गया है और यहाँ के पूरे ऑरा को, स्पेस को ही मानो ये डिवोर करना चाहता हो। अब इसको देख करके, क्योंकि अपने पावर को यूज नहीं कर पा रहा था, तो यहाँ से भागने लगता है। अब जियान यहाँ पर जो भी सीन देखता है, क्योंकि भागते भागते अब इसको समझ में आ गया था ये बच के नहीं जा सकता, अब ये रुक जाता है। अब ये जो ब्लैक होल टाइप ऑरा था जियान को डिवोर करने आने लगता है। जियान कहता है ठीक है देख ही लेते हैं। अब ये पावर जो था जियान की बॉडी को मानो काफी ज्यादा पेन देने लगता है, पर जियान भी एकदम पागलों के समान अपने दांत पीस रहा था, फिर भी रजिस्ट कर रहा था। और धीरे धीरे ये जो ब्लड कलर रिवर था जो कि वॉर्टेक्स टाइप बना हुआ था, एक एंशिएंट इनक्रिप्शन में बदल जाता है और ये जियान का बस एक इल्यूजन था और जिसे जियान ने फाइनली इस पेन के कारण ब्रेक कर दिया था। और इसके दोनों कोर इनक्रिप्शन जो फिलहाल अलग अलग थे, अब ये मर्ज होना शुरू हो जाते हैं। अब जियान के पाम पर मतलब इस मिस्टीरियस पैटर्न को देखा जा सकता था। जियान अपनी आंखें खोलता है, लूलवान काफी ज्यादा एक्साइटेड रहती हैं और जो जियान का स्पिरिचुअल पावर था, ये जो पूरा वुफू एरिया था इसे कवर कर लेता है। और वही ये जो डार्क स्पेस था जहां पर जियान वगैरह थे वुफू कॉन्टिनेंट में, काफी दूर में एक पेड़ पर एक बंदे को दिखाया जाता है। ये शायद एविल ऑरा वाला बंदा था। ये कहता है लूलवान मुझे लगा नहीं था कि तुम जिंदा होगी। अब जियान अपने स्पिरिचुअल पावर से इसे देख लेता है और ये भी हैरान हो जाता है, इस बंदे का जो पावर था शायद ये हाफ एविल गॉड रैंक का माना जा सकता है। ये तुरंत ही अपने स्पिरिचुअल फोर्स को पीछे खींच लेता है और अपनी आंखें खोलता है। अब जब जियान देखता है तो जुनेर अभी भी डीप कल्टीवेशन में थी। जियान जब समझता है शायद इसके हिसाब से, क्योंकि अब इसका जो नी गोंग वांग है ये पूरा हो चुका है, तो ये आराम से दो लाख कोर इंक्रिप्शन कंडेंस कर सकता है। मतलब ये टू स्टार इनकारनेशन वाले बंदे को आराम से रोक सकता है। और ये जियान को बताती है कि जब कोई बंदा डेमन स्लेयर किंग मिल जा, बन जाता है तो उसको एक ट्रेस ऑफ एनर्जी दी जाती है, शायद उसको पीस ऑफ पेपर भी कहते हैं। तो वो कोई एक चाबी है जिससे कि तुम कोई डिवाइन आइटम को अनलॉक कर सकते हो। उसके बाद ये जू युवान का जो ये पेपर था एक सियान स्टोन बॉक्स में दिखाती हैं और ये बॉक्स को ये फिलहाल जियान को दे देती हैं और शायद इसमें दो एरे पैटर्न रहते हैं। और उसके बाद ये जियान से कहती हैं तैयार हो जाओ, ये बोलते हैं कि ये एम्परर रोड पैटर्न में बदल जाएंगी और तुम आराम से यहाँ पर जो शायद एम्परर है उस पर अटैक कर सकते हो। और इस समय जो क्रिस्टल पैलेस था यहाँ से ब्लू लाइट निकलने लगती है और यहाँ पर जो भी लोग आए थे ये हैरान हो जाते हैं इस पावर को देखकर और ये अपने स्पिरिट पावर को यूज कर रहे थे एक मतलब ट्रांसफॉर्मेशन पैटर्न बनाने में। उसके बाद जियान से कहती है मैंने ये पासेज बना दिया है, अब बाकी तुम्हारे ऊपर। उसके बाद क्योंकि इन्होंने अपना स्पिरिचुअल पावर भी यूज कर दिया था तो ये भी यहाँ से खत्म हो जाती है और जाते जाते कहते हैं जू युआन फिर से मैं आ रही हूँ तुमसे मिलने। जियान आगे नहीं बढ़ता, फिलहाल इन्हें रेस्पेक्ट देता है। तो इस रास्ते में बेसिकली सौ सीढ़ियां थी। अब जियान एक कदम आगे लेने लगता है और जैसे जैसे ये एक स्टेप ले रहा था प्रेशर इसके बॉडी पर अलग ही लेवल का पड़ रहा था। अब इस समय यहाँ पर जो कई सारे लोग जियान के साथ आए हुए थे ये आसमान की तरफ देखते हैं, जियान ऊपर जा रहा था, ये समझ जाते हैं ये बंदा क्यों कामयाब हो गया था इतने सारे एविल क्रिएचर्स को मारने में। इन लोगों को पता नहीं था कि एम्परर रोड क्या है, पर वहां से जो ऑरा फील कर रहे थे ये लोग, ये लोग भी दहशत में थे। इन लोगों को भी यहाँ पर कई सारे ट्रेजर्स वगैरह मिल गए थे। अब इधर समय बीतते जाता है। अब जियान की बॉडी से इसके जो नी गोंग वांग का गोल्डन लाइट निकल रहा था फिलहाल इसे प्रोटेक्ट कर रहा था, पर जैसे जैसे जियान आगे बढ़ता है मानो एक डार्क ऑरा जो काफी लंबे समय से सो रहा हो फाइनली जाग जाता है और इन ऑरास को जू युवान और लुलुवान ने सप्रेस करके रखा था। और जो फिनिक्स क्लैन की वो लेडी थी वो थोड़ा अभी चिंतित थी। नीचे भी कई सारे ऑरास मिलते हैं तो ये फिनिक्स क्लैन की वाली बंदी और कई सारे लोग मिलके इन्हें हरा देते हैं। और थोड़ी देर में जियान के बगल में जूनियर आ जाती है। अब जियान के पास वो जो ब्लू बॉक्स था ये बाकी लोगों की तरफ उछाल देता है, ये जो फिनिक्स क्लैन की लड़की थी फैंकिन की तरफ, और कहता है ये तुम दिखा देना, लुओ लुचेन इस चीज को देखते ही तुम्हें बचाने जरूर आ जाएगा। और उधर सामने जो ब्लैक स्पॉट था धीरे धीरे कंडेंस हो रहा था और उसमें से जो एविल ऑरा निकल रही थी एक अलग ही लेवल पर था वो। पर फैंकिंग यहाँ से जाने को तैयार नहीं थी फिलहाल कि तुम्हें क्या लग रहा है हम लोग डर रहे हैं। जियान इसे कहता है अगर तुम यहाँ से नहीं गई तो कभी निकल नहीं पाओगे तुम लोग और मेरे लिए भी एक बर्डन ही बन जाओगे। जूनियर की भी इस समय वो जो नाइन क्रोज मार्क रहते हैं वो चमकते हैं और इन लोगों को डांटते हैं फिलहाल। अब इधर जियान जो रहता है धीरे धीरे अपने कोर इंक्रिप्शन को कंडेंस कर रहा था और इसके नंबर धीरे धीरे तीन लाख के आसपास पहुंच चुके थे। अब जूनियर भी इधर अपना ध्यान फोकस कर लेती है। अब यहाँ पर जो ब्लैक लाइट निकलती है ये कहती है एक बंदा जो जस्ट रिइंकार्नेशन पर पहुंचा है और एक जो अभी रिइंकार्नेशन को टच कर रही है, तुम दोनों मुझे मारोगे। और सामने जो बंदा आता है जियान के हिसाब से ये रेड किंग लेवल का होगा। अब इधर बाकी जो भी लोग थे ये समझ जाते कि जियान जो कह रहा है वो सही है, रेड किंग का बंदा ये लोग फाइट नहीं कर सकते थे। पर ये लोग फिर से डिसाइड करते शायद ये मिल के इस एविल ऑरा को हरा सकते हैं। जियान अगर नहीं जानता कि ये लड़के फिनिक्स क्लैन के तो इसे ज्यादा समझाता भी नहीं। अब जियान की बात ये मान जाती है, इसको बताता है कि क्रिस्टल पैलेस में एक रास्ता है। अब फैंकिंग अपने साथ बाकी लोगों को लेकर के यहाँ से निकलने लगती है। तो अभी ये जो ओल्ड मैन था या जो भी था ये एविल क्रिएचर कहता है मेरे सामने से आज तक मेरे हाथों से कोई बच के नहीं गया है, तुम लोग भागना चाहते हो। फिनिक्स क्लैन वाली ये बंदी भी समझ जाती है अब काफी लेट हो चुका है। और इसका ये जो अटैक रहता है डेविल पाइथन वाला, धीरे धीरे करके यहाँ पर जो कई सारे लोग थे इन्हें मारने लगता है और इनके पावर को एब्जॉर्ब करके ये रेड किंग के बॉडी में डालने लगता है। और फिनिक्स क्लैन की ये बंदी जा भी नहीं पाती है और हालांकि एक तिहाई लोग शायद अभी मारे भी जा चुके रहते हैं। जियान के हिसाब से ये जो एविल किंग है शायद ये फिफ्थ स्टार फिफ्थ स्टार रिइंकार्नेशन के आसपास हो सकती है। अब जियान सोचता है क्योंकि ये अपने होली फ्लेम को होली पैटर्न के लेवल पर यूज कर सकता है, यानी हाईएस्ट फॉर्म में, तो अगर ये इसे मर्ज करेगा तो शायद कुछ बेहतरीन कर सकता है। अब ये रेड किंग जियान की तरफ देखती है और अलग ही किलिंग इंटेंट से और इनके स्पेस को मानो कोलैप्स करवा के पावरफुल अटैक कर देती है। जुनेर भी तैयार थी, ये अपने नाइन क्रोज अटैक को यूज करती। हालांकि जुनेर अभी रिइंकार्नेशन लेवल पर नहीं थी, नहीं तो ये भी होली फ्लेम पैटर्न बना सकती थी। फिर भी इसका जो होली फ्लेम था वो आठवें रैंक का था, तो कोई मजाक बात नहीं था। अब इधर जियान भी फाइनली अपनी आंखें खोलता है, इसके हाथ में मानो एंडलेस डीम लाइट जन्म ले चुका हो और तुरंत ही आसपास मानो पैटर्न्स बनना शुरू हो जाते हैं। जैसे ये रेड किंग फील करती है, ये जो ऑरा निकल रहा था, ये बोलते हैं इम्पॉसिबल, ऐसा हो ही नहीं सकता, क्योंकि आसपास का जो स्पेस था यहाँ पर एक बैरियर टाइप फॉर्मेशन बनना शुरू हो गया था और मानो इसमें डिवाइन प्यूरिफाइंग पावर हो। और ये कहती है तुम इस फॉर्मेशन को कैसे कंट्रोल कर सकते हो, और इसके अंदर एक अलग ही डर था फिलहाल, पर फिर से इसके अंदर एक किलिंग इंटेंट जाग जाता है क्योंकि ये फॉर्मेशन पास्ट में किसी ने यूज किया था। अब जियान भी इसकी तरफ देख करके एक स्माइल देता है, ये कहती है मुझे मालूम है तुम्हें उस बंदे का इनहेरिटेंस मिल चुका है, पर फिर भी तुम्हारा स्ट्रेंथ इतना नहीं है कि तुम मुझे मार सको। पर इस फॉर्मेशन से जो प्रेशर निकल रहा था उसे देख करके जुनेर थोड़ा घबरा जाती है। जियान इसे कहता है मैं ये ट्राई करना चाहता हूँ। अब जुनेर भी तैयार हो जाती है और ये तुरंत ही अपने गोल्डन फ्लेम से जियान को थोड़ा बहुत ऑरा देने लगती है। ये जो फॉर्मेशन था इसे ऑल हेवन डेमन फॉर्मेशन कहा जाता है और ये एल्डर जो युवान का था। हालांकि इसको ये पीक पर नहीं यूज कर सकता है, फिर भी इसने तीन लाख तीस हजार कोर इंक्रिप्शंस बना दिए थे होली फ्लेम की मदद से, तो इतना काफी होगा शायद। हालांकि इसे ट्रैप तो नहीं कर पाएगा, पर ये थोड़ा इसको समय दे सकता है। अब इस फॉर्मेशन में जियान ने अपने होली फ्लेम फ्यूजन और पैटर्न पावर को भी यूज किया था। अगर वर्स पर आया तो जियान के पास वैसे भी वो डेविल क्यूब और दूसरा अपना क्लैन टैटू का पावर है, तो ये आराम से जुनेर को लेकर यहाँ से निकल सकता है। अब इस समय जो पूरा स्पेस था जियान के कंट्रोल में था और इस फॉर्मेशन की मदद से जियान के पास एक होली स्वॉर्ड टाइप तलवार आ गई थी। इसमें जो पावर था काफी ज्यादा टिरानिकल था। अब ये एविल रैंक की जो हाफ गॉड लेवल की बंदी रहती है, ये कहती है जितने लोगों से मैंने फाइट किया मैं मानती हूँ तुम काफी स्ट्रॉन्गेस्ट हो, पर फिर भी हारोगे तो तुम ही। अब जियान तुरंत अपने ये गोल्डन होली स्वॉर्ड से एक स्लैश अटैक इस एविल गॉड पर कर देता है। इस एविल रैंक की बंदी के बॉडी से इसमें कई सारे ब्लड निकलते हैं और उसमें एक स्ट्रेंज पैटर्न बनने लगता है। और तुरंत ही जियान देखता है एक मिस्टीरियस क्रिएचर इसके सामने आ गया है और शायद इसको बारह आंखें हैं। और जियान का ये जो होली स्वॉर्ड का अटैक था इस ट्वेल्व आइज क्रिएचर से टकराता है। जियान भी जानता था इस अटैक से तो इसे हरा नहीं सकता है, तो फिलहाल ये शांत होकर बैठ गया रहता है। सोल पावर और फ्लेमिंग मंत्र को एक्टिवेट कर दिया था। अब इधर ये जो एविल किंग थी ये जियान के अटैक को ब्लॉक करने में लगी हुई थी। जियान अपने होली पैटर्न्स को भी सम्मन कर लेता है। अब इधर ये एविल क्रिएचर भी समझ जाती है ये जियान के अटैक को उस समय के खत्म कर दी रहती है और एक पावरफुल फोर्स से मानो ये इस फॉर्मेशन को ही तोड़ देगी। हालांकि अभी भी ये होली स्वॉर्ड इसको सप्रेस करने की कोशिश कर रहा था, पर अगर ये होली स्वॉर्ड शैटर हो गया तो ये फॉर्मेशन भी शैटर्ड हो जाएगा। अब जूनियर जब देखती हो जो ट्वेल्व फिगर था आइज वाला, शायद ये एक एविल टूल है और इसमें से एक पावरफुल बीम ऑफ लाइट निकलती है और इस होली स्वॉर्ड को ये डिस्ट्रॉय कर दी रहती है। इस दौरान एक एविल स्माइल देती है और एक किलिंग इंटेंट के साथ जियान की तरफ देखने लगती है। इधर जियान अपने होली फ्लेम को सम्मन करके होली पैटर्न से अपने फ्लेम्स को मर्ज कर रहा था। पांच इसके थे और एक शायद इसने जूनियर से थोड़ा समय के लिए उधार में थोड़ा बहुत फ्लेम पावर लिया था। तो जूनियर तुरंत ही अपने जो nine rounds of golden crow attack रहता है इस रेड किंग के अटैक की तरफ लॉन्च कर देती है। तभी इधर जियान देखता है जो जूनियर का अटैक था इस रेड किंग के सामने कुछ खास नहीं था और जूनियर यहाँ पर सप्रेस होने लगती है।
जियान हालांकि अपने सिक्स फ्लेम को मर्ज कर रहा था, पर ये जैसे ही देखता कि जुनिर डिसएडवांटेज में है, ये तुरंत एक स्पेस शटल टेक्निक यूज करता है और जुनिर को फाइनली इस अटैक से बचा लेता है। तो पर क्या जियान का वो जो अटैक था, यानी जो ये सिक्स होली फ्लेम को मर्ज कर रहा था, क्या ये फेल हो गया? अब इधर क्योंकि जियान का जो स्पेस था, फॉर्मेशन था, ये कोलैप्स हो चुका था, तो जियान भी एक अलग ही किलिंग इंटेंट के साथ इस रेड किंग की तरफ देखता है। और इसकी जो छह फ्लेम्स थे ये कोलैप्स वगैरह नहीं हुए थे, ये अपने फ्लेमिंग कॉल्ड्रन में इन्हें अभी भी मर्ज कर रहा था। और थोड़ी देर में इसने इन सिक्स फ्लेम को मर्ज करके एक सिक्स लेयर का रिइंकार्नेशन बुद्धा लोटस बना लिया था। और ये तुरंत ही इस एंग्री बुद्धा लोटस को इसकी तरफ उछाल देता है और एक फॉर्मेशन के अंदर इसे सील करके ये स्पेस शटल टेक्निक के साथ जूनियर को लेकर यहाँ से निकल जाता है। अब जैसे इसका एंग्री बुद्धा लोटस उस ट्वेल्व आई एविल टूल के साथ टकराता है, जियान इससे कहता जाते जाते मजे करो। और जियान ने जो फॉर्मेशन बनाया था अपने कॉल्ड्रन से बनाया था, इसमें काफी मिस्टीरियस स्पेशल लाइंस दिख रहे थे और फ्लेम यहाँ पर काफी तेजी से बढ़ रहा था और मानो जियान ने पूरे स्पेस पर ही, स्पेस में ही आग लगा दिया हो। अब जियान भी इस प्रकार के अटैक को यूज करने के बाद इसका चेहरा काफी ज्यादा पेल हो गया रहता है। अब जियान इस दौरान स्पेस शटल टेक्निक से एक वॉइड की तरफ मूव कर रहा था, पर ये जूनियर को डांटता है कि रिइंकार्नेशन सील के पावर को ऐसे यूज मत किया करो। अब इधर जो बाकी लोग थे शायद जियान की मदद से ये पहले ही वहां से निकल गए रहते हैं। अब इधर इस एविल टूल के माध्यम से इसने ये जियान के जो सिक्स कलर बुद्धा लोटस था उसे डिसॉल्व तो कर दिया था, पर इसकी हालत कहा खास अच्छी नहीं थी और इसके अंदर एक अलग ही किलिंग इंटेंट था जियान को मारने का। और जियान ने इसको जो इस फॉर्मेशन के अंदर ट्रैप किया था, ये कॉल्ड्रन टाइप था और ये भी एक्सप्लोड कर जाता है। और इस एक्सप्लोजन के कारण मानो इसकी बॉडी में भी कई सारी जगह पेन होने लगते हैं। ये सोचती इस लेवल का पावर इस बंदे के पास जो कि जस्ट रिइंकार्नेशन पर पहुंचा है कैसे हो सकता है। अब ये अपने एविल टूल के माध्यम से इसमें चार आईज खुलती हैं और जियान के इस पावर से ये फाइट करने लगती है। हालांकि इस अटैक को ये मतलब बच तो जाती है, पर इसके बॉडी पर कई सारे स्कार्स वगैरह हो चुके थे, इसका चेहरा भी फिलहाल काफी ज्यादा अगली था। और ये निकलने के बाद कहती है लिटिल बीस्ट मैं तुम्हें छोड़ने वाली तो नहीं हूँ। अब क्योंकि जियान ने इस पूरे स्पेस में ही आग लगा दिया था तो फिलहाल ये अपने एविल टूल से इसको रजिस्ट कर रही थी अभी भी। अब यहाँ पर कई सारे एविल आर्मी दिखती है अंदर, मतलब इस पासेज में भी जियान अपने दो लाख कोर इंक्रिप्शन से और थोड़े बहुत होली फ्लेम की मदद से इन्हें ब्लॉक कर देता है और ये जूनियर को लेकर फाइनली यहाँ से निकल जाता है और ये पासेज भी बंद हो जाता है। तभी यहाँ पर इस स्पेस में एक जो वो लेजी पावर थे जो शायद जियान को शुरुआत में मिले थे वो यहाँ पर प्रकट होते हैं इस हाफ एविल गॉड के बगल में। ये तुरंत इन्हें रेस्पेक्ट देती है और अपने एविल टूल को फिलहाल रख लेती है और ये इससे तुरंत ही कहते हैं इस जगह पर अब रुकना कोई मतलब नहीं है। पर इस दौरान ये डिससेटिस्फाइड रहती है कि आप उन दोनों को रोक सकते थे, क्यों नहीं रोके। ये कहते हैं क्या तुम मुझसे सवाल पूछोगी, और इनके गुस्सा मात्र से यहाँ का जो पूरा स्पेस था वो सॉलिडिफाई होने लगता है। ये कहते तुम्हें क्या लग रहा है ये लोग यहाँ पर आए, ये अपनी मर्जी से आए थे सभी, ये सब हमारे एक वजह से हुआ है और वेट करो सही अपॉर्चुनिटी आने का, और हम कुछ ही समय में इस पूरे ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड पर ही अपना राज करेंगे। पर ये कहते हैं हालांकि उस बंदे के पास होली फ्लेम है पर उसका स्ट्रेंथ अभी भी काफी वीक है और ये भी एक विकेट स्माइल देते हैं। अब जब जियान जूनियर को देखता है और कहता है कि मैंने तुम्हारे जो रिइंकार्नेशन पावर है थोड़े समय के लिए सील कर दिया है, तो तुम उसे फिलहाल यूज नहीं कर सकती हो। अब यहाँ पर मतलब वो फिनिक्स क्लैन की बंदी लैंग लुओचेन सभी थे और लुओचेन जियान को काफी ज्यादा thank you वगैरह बोलते हैं क्योंकि वो जो फिनिक्स क्लैन की लड़की थी फैंकिन ने इसे पूरी बात बता दी थी। और ये कहते हैं मुझे मालूम है तुम लोग को लग रहा होगा मैंने तुम लोगों को मरने के लिए भेज दिया है, पर पर्पस कुछ और था। पर ये थोड़ा बहुत शेम फील कर ही रहे थे। और ये जियान से कहते हैं फिलहाल हम तुम्हें वो जो डेमन एग्जीक्यूशनर ऑर्डर है वो नहीं दे सकते, क्योंकि इससे तुम्हारी आइडेंटिटी रिवील हो जाएगी और तुम्हारे पर खतरा रहेगा जब तक कि तुम थ्री स्टार रिइंकार्नेशन पर नहीं पहुंच जाते हो। अब इस दौरान जियान जूनियर की हालत काफ़ी खराब थी, तो वो जो लड़की थी मिस फैंकिन, उससे पूछता है कि क्या आपको मालूम है एग्जैक्ट लोकेशन फिनिक्स फैमिली का, क्योंकि जियान का मतलब जूनियर का जो रिइंकार्नेशन सेल है इसका रिश्ता फिनिक्स क्लैन के साथ होना चाहिए और ये लगभग लगभग रिइंकार्नेशन को टच कर रही, तो इन्हें जरूर से जल्दी से फिनिक्स क्लैन जाना पड़ेगा। ये तुरंत ही कहती है फैंकिन कि इस लड़की की बॉडी मेरे हिसाब से शायद फिनिक्स फैमिली का पावर है, क्योंकि जो फिनिक्स क्लैन का लोकेशन इस इवन इसे फायर एल्फ वाली या जो वो सेल्स बिल्डिंग वाले हैं उनको भी नहीं पता रहता है। जियान पूछता है क्या कोई सॉल्यूशन है? ये कहती है कि हमारा भी जो हेवन फिनिक्स क्लैन है वो फिनिक्स ब्लड लाइन से रिलेटेड है, तो अगर तुम हमारे क्लैन का मैटर सॉल्व कर दिए तो मैं तुम्हें फिनिक्स क्लैन का लोकेशन बता दूंगी। अब जियान इसे प्रॉमिस कर देता है। ये कहती तुम्हें लग रहा हो मैंने तुम्हें तुम्हारा फायदा उठा लिया, पर ऐसा नहीं है। अगर तुम्हें फिनिक्स क्लैन जाना है तो वहां पर एक टोकन वगैरह लगेगा, क्योंकि क्योंकि इस लड़की के अंदर जो फिनिक्स क्लैन का पावर है काफी ज्यादा पावरफुल है मेरे हिसाब से। और लैंग लुओचेन भी इसकी बात से सहमत थे। लुओचेन इनको इस लड़की के साथ एक स्पेस टाइम वॉर्म होल से भेज देते हैं। अब जियान के बाद जाने के बाद यहाँ पर एक ओल्ड मैन थे कुन लाओ, ये इससे कुछ बात करते हैं लुओचेन से कि जो सिक्स पाथ वाला फ्लेम है ऐसा कुछ बारे में, मानो ये लोग किसी चीज के लिए अर्जेंटली प्लान कर रहे हो, पर इनका चेहरा काफी ज्यादा सीरियस रहता है। इधर समय काफी जल्दी बीतता है और दस दिन निकल गए रहते हैं और थोड़ी समय में ये उस लड़की के साथ टियान फेंग क्लैन पहुंच जाते हैं। हालांकि टियान फेंग क्लैन भी फिनिक्स क्लैन से रिलेटेड है, पर इनका जो ब्लड लाइन है थोड़ा इम्प्योर है। अब इस स्पेस में आने के बाद जियान भी थोड़ा बहुत यहाँ पर एक मतलब अलग ही फ्लक्चुएशन फील करता है। ये लोग आगे बढ़ रहे थे तभी यहाँ पर कई सारे लोग प्रकट हो जाते हैं और ये दो बंदे यहाँ पर प्रकट होते हैं और ये फैंकिंग को देख करके एक अलग ही मैलिसियस इंटेंट वाली स्माइल देते हैं। तभी जियान अपने सोल पावर को रिलीज करता है। ये दोनों भी थोड़े समय के लिए डर जाते हैं और कहते हैं हमारे क्लैन के बीच में तुम मत बोलो। और शायद मतलब जूनियर समझ जाती है यही लोग टियानफेंग क्लैन को शायद परेशान करते होंगे। इन लोगों के क्लैन का नाम जुआन न्यायो क्लैन था, तो टियानफेंग क्लैन और जुआन न्यायो क्लैन का लगातार फाइट चलते रहता है। फैंकिंग जियान को इस समय अपना एक जो फिनिक्स फेदर रहता है ये देती है और कहती है अगर तुम इसे लेकर जाओगे तो मेरे क्लैन वाले तुम्हें एंट्री दे देंगे, मैं इन्हें संभालती हूँ। इन दोनों बंदों का स्ट्रेंथ शायद फर्स्ट लेवल रिइंकार्नेशन पर था, पर जियान भी इस समय अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता था। अब ये दोनों जब देखते हैं कि जियान पीछे खड़ा है, ये कहते हैं ये बंदा तो मेरे हिसाब से फिनिक्स क्लैन का है भी नहीं, ये तो ह्यूमन है शायद। अब ये जियान से कहते हैं स्टिंकी बॉय तुम यहाँ से निकल सकते हो, पर तुम्हारे बगल में जो ब्यूटी है, और एक अलग ही विकेट स्माइल देते हैं। अब ये सुनते हैं कि जूनियर के बारे में लोग ये कह रहे हैं, इसके बॉडी से इसके जो ड्रैगन स्केल्स रहते हैं वो बाहर आने लगते हैं और थोड़ी समय में जियान इन दोनों के तुरंत ही करीब पहुंच जाता है। फैंकिंग थोड़ा डर जाती है, जियान को सावधान रहने के लिए कहती है। तभी जूनियर इसे कहती है टेंशन मत लो और एक स्माइल देती है। जियान एक पावरफुल अटैक इन दोनों पर कर देता है और इनके एक ही अटैक से जियान के ये दोनों काफी दूर फेंक दिए जाते हैं, मानो उनके कपड़े के भी चीथड़े उड़ जाते हैं और एक एक पंच से इन दोनों बंदों को इसने हरा दिया था। जूनियर देखती है और कहती है ये लोग तो भागना चाहते हैं। ये दोनों तुरंत ही बर्ड के फॉर्म में बदल जाते हैं। जियान कहता है मेरे बिना अनुमति के तुम लोग कैसे भागोगे, और ये एक मिस्टीरियस फॉर्म बनाता है।
फॉर्मेशन और इन्हें ब्लॉक कर देता है। ये दोनों भी समझ जाते हैं, ये दोनों मिल के भी जियान को हरा नहीं सकते हैं। अब जियान तुरंत ही अपने फॉर्मेशन पावर से इन्हें इसी में बांध देता है। अब क्योंकि जियान जो था ये बैटल फॉर्मेशन मास्टर में हेवनली रैंक का फॉर्मेशन मास्टर बन चुका था, तो ऐसे ही चींटियां इसके सामने कुछ भी नहीं थे। अब जियान के पास वैसे भी वो जो एल्डर लूलुवान ने इसको वो फॉर्मेशन दिए थे, हालांकि उसको फुल पावर पे यूज नहीं कर सकता है, पर फिर भी वो दो फॉर्मेशन थे। अगर एक फॉर्मेशन को ये पीक पर यूज करे तो ये पाँच लाख कोर इंक्रिप्शन बना सकता है और दूसरे के लिए तीन लाख चाहिए रहते हैं। पर ये दोनों भी इस फॉर्मेशन को देख के ही डर जाते हैं और थोड़ी समय में ये बेहोश होने लगते हैं। फैंकिंग भी इस समय हैरान हो जाती है। अब इधर जूनियर जो रहती है स्माइल कर रही थी और जियान को हक कर रही थी। अब जियान इन दोनों को लेके मतलब टियान फेंग क्लैन में लड़की लेके आ जाती है। आगे में इनको टियानफेंग क्लैन में पांच एल्डर्स मिलते हैं और फैंकिंग इन्हें बताती है ये दोनों मेरे फ्रेंड हैं और ये हमारे क्लैन का मैटर सॉल्व कर सकते हैं। अब जियान मतलब उन दोनों बंदों को भी लेके आया था जुआन नायो क्लैन वाले, तो जो मिस्टीरियस लेडी थी टियानफेंग क्लैन की उन दोनों को ही देखती है और फैंकिंग इन्हें बता देती है कि इन दोनों बंदों को मेरे इस फ्रेंड ने कैप्चर कर लिया है। अब जैसे ये सुनते हैं एक भी ये भी एक बार को शॉक्ड हो जाती है क्योंकि इनके हिसाब से जियान जो अभी फर्स्ट लेवल रिइंकार्नेशन पर भी नहीं पहुंचा है और ये लड़की तो जूनियर जो है वो एट स्टार डाउजियान के पीक पर है, पर फिर भी सामने वाला बंदा एक वन स्टार डाउजियान के पीक पर और दूसरा शायद मिड स्टेज पर था। अब जियान भी इनसे कहता है फिफ्थ एल्डर ये लड़की जो कह रही है आपकी ये सही कह रही है। तभी फिफ्थ एल्डर की नजर जूनियर पर जाती है और इसके ये मिस्टीरियस रिइंकार्नेशन मार्क को फील कर लेती है और मानो इनके अंदर एक अलग ही थोड़ा सा डर सा छा जाता है। फिफ्थ एल्डर तुरंत इन्हें लेकर के इनके जो टियानफेंग क्लैन के डेप्यूटी लीडर थे उनके पास लेकर जाने लगती हैं। जूनियर इस समय याद करती मानो इस जगह पर ये आ चुकी है, क्योंकि जूनियर इसके हिसाब से जियान के हिसाब से एंडलेस फायर टेरिटरी और गू क्लैन से बाहर कहीं गई ही नहीं है। शायद ये रिइंकार्नेशन सील के कारण हो रहा था, यानी कि जो वो जियो जुआन हाओ थे वो यहाँ पर आए होंगे। अभी लोग आगे बढ़ते और फाइनली टियानफेंग क्लैन का जो मेन हॉल था इन्हें दिखता है। अभी इस समय फिफ्थ एल्डर बताती हैं कि इनके जो लीडर है फिलहाल कल्टीवेशन के लिए गए हुए हैं, तो फिलहाल पूरा मैटर डेप्यूटी लीडर संभाल रहे हैं। पर जूनियर भी कहती इस समय इसका जो फीलिंग है इनकारनेशन सील का ये धीरे धीरे स्ट्रांग होते जा रहा है। अब जियान वगैरह यहाँ पर थोड़ा सीरियस रहते हैं, तब ये बताती हैं और वो लड़की जो फैंकिन थी कि ये हमारा होली लैंड है टियानफेंग क्लैन का, और स्टोन हाउस में से एक आवाज आता है। ये फिफ्थ एल्डर से कहते हैं मैं वेट ही कर रहा था। अब ये चारों लोग इस स्टोन हाउस के अंदर जाते हैं। इस रूम में भी एक मिस्टीरियस वुमेन थी और उनके बॉडी पर पांच कलर देखे जा सकते थे। अभी अपना नाम बताते हैं, इनका नाम फैंग लुआन है और ये टियान फेंग क्लैन के डेप्यूटी चीफ हैं। और ये देखते हैं जूनियर से कहते हैं मुझे लगा नहीं था कि मैं नाइन प्रोफाउंड फायर लॉर्ड के रिइंकार्नेशन पावर को देखूंगी इतने लंबे समय के बाद। और ये जूनियर को देखकर के ग्रीट करती है और जियान के सबसे शायद ये जो नाइन प्रोफाउंड लॉर्ड थे ये अलग ही लेवल पर रहे होंगे। और जूनियर के फोरहेड पर इस समय एक अलग ही जलने टाइप का सेंसेशन फील हो रहा था। और ये तुरंत ही जूनियर को देखकर कहती है तुम्हारे बॉडी में एक चीज मिसिंग है, the spirit of holy flame, the five legged golden crow. ये सुनते जूनियर भी एक बार को शॉक्ड हो जाती है। इधर जियान को कुछ समझ में नहीं आती, बात इतनी मिस्टीरियस हो रही थी, मतलब क्या ये पूरा जो चीज था रिइंकार्नेशन सील को प्लेस करना कि ये नाइन प्रोफाउंड फायर लॉर्ड ने पहले से सोच के रखा था कि ऐसा दिन आने वाला है। अब फैंगलुवान भी जूनियर से कहती तुम्हें लग रहा होगा मैं ये चीज कैसे जानती हूँ, ये मतलब जूनियर कहती क्या पता मुझे नहीं समझ में आ रहा।
ये बोलते हैं क्योंकि तुम्हारे पर रिनकारनेशन जो सील है वो जियो जुआन हुआ मास्टर का है, या उन्हें हम नाइन प्रोफाउंड फायर लॉर्ड भी कहते हैं। और ये बताती हैं कि ये इनका जो रिलेशन था नाइन प्रोफाउंड लॉर्ड का, ये टियानफेंग फैमिली के साथ काफी अच्छा था। और जब वो इस दुनिया से गए थे तो उनका एक प्रोफेसी था कि उनका रिनकारनेशन पावर टियानफेंग फैमिली में एक बार जरूर वापस आएगा। सर जियान थोड़ा फाइनली गुस्सा था, xuner को ये सब चीज शायद थोड़ा पहले से पता था, पर इसने जियान को बताया नहीं था कि जियान चिंतित होगा। जुने समझ जाती है, जियान से माफी मांगती है और ये बताती है कि जिगजुआन मास्टर ने फाइनली मतलब इनके क्लैन के लोगों ने एक डिवाइन वेपन बनाया था जिसे हम फाइव लेग्ड गोल्डन क्रो कहते हैं। ये केवल इस होली फ्लेम का स्पिरिट नहीं है बल्कि एक डिवाइन वेपन भी है। ये ग्रेट थाउजेंड वर्ल्ड में सत्रहवें रैंक का डिवाइन वेपन है। अगर तुम इसके पावर को अपने होली फ्लेम के साथ और रिनकारनेशन सील के साथ कंबाइन कर लोगी तो तुम्हारा लेवल अनमैचेबल माना जा सकता है। और ये कहती तुम लोग टेंशन मत लो, मैं कोई गलत काम नहीं करने वाली हूँ, मतलब तुमको धोखा नहीं दे रही हूँ, मतलब कि ये एक गॉडली वेपन बोला जा सकता है। और ये कहती जब तक तुम उस फाइव लेग्ड गोल्डन क्रो को हासिल नहीं करोगे तुम लोग फिनिक्स क्लैन में एंटर भी नहीं कर सकते हो। पर यह बताती कि मुझे एक चीज पता है कि जो नाइन प्रोफाउंड लॉर्ड हैं उनसे पता नहीं क्या हुआ फिनिक्स क्लैन के साथ कि वो लोग उनको काफी ज्यादा हेट करते हैं फिलहाल। और ये बताते हैं कि जो फिलहाल ये फाइव लेग गोल्डन क्रो है इसे जुआन नियो क्लैन गार्ड कर रहा है। अब जियान इनसे कहता है क्या आप चाहती हो कि मैं जुआन नियो क्लैन जाऊं सीक्रेटली? ये सुनते ही फेंग लुआन कहती तुम सही समझे हो। अब जियान इनसे पूछता है कि जुआन नियो क्लैन का स्ट्रेंथ कितना है। ये बताती है कि जुआन नियो क्लैन में भी एक बंदा शायद फिफ्थ लेवल रिनकारनेशन का है, पर जो उस फिफ्थ लेग गोल्डन क्रो को गार्ड कर रहा है शायद वो थ्री लेवल का ही गार्जियन है। अब जब जूनियर सुनती तो थोड़ा चिंतित थी क्योंकि जियान का जिससे फाइट होने वाला था वो थ्री रिनकारनेशन लेवल का बंदा था। पर इस समय ये जो डेप्यूटी चीफ थे वो बोलते हैं तुम ऐसा टेंशन मत लो, यहाँ पर एक पावरफुल बंदा प्रकट होता है हुंग टियान करके, और ये कहता है आप बाहर ही हो तो आपको हमारे क्लैन के बीच में नहीं आना चाहिए। ये बंदा भी सेकंड लेवल रिनकारनेशन पर था। तभी फेंग लुआन कहती है हुंग टियान तुम इस मेटल को नहीं संभाल पाओगे। पर ये हुंग टियान कहता है मैं टियान फेंग क्लैन का यंगर जनरेशन का लीडर हूँ और ये हमारे क्लैन का मैटर है। ये बंदा भी काफी घमंडी और कॉन्फिडेंट था कि ये आराम से जुआन नायो क्लैन को हरा सकता है। फिफ्थ एल्डर इस समय इस बंदे को डांटती है कि तुम डेप्यूटी चीफ से ऐसे बात करोगे। अब इस समय फेंग लुआन जियान की तरफ देखती है और कहती है यही बंदा हुंग टियान है, अब तुम इसे देख ही लिए, ये इतना ज्यादा कॉन्फिडेंट है। ये जियान को इशारा करती है। अब जियान भी समझ जाता है। ये हुंग टियान से कहता है आप काफी कॉन्फिडेंट है तो क्या मैं आपसे सीख सकता हूँ? मैं, मेरा नाम xaioyan है और मैं एंडलेस फायर टेरिटरी का डोमेन मास्टर हूँ। हुंग टियान समझ जाता है और ये इसे जियान से कहता है तुम अपने इस लेवल के स्ट्रेंथ से मुझे, मुझे चैलेंज करोगे, और एक सार्कास्टिक स्माइल देता है। फिफ्थ एल्डर भी इसमें थोड़ा घबरा जाती है और ये डेप्यूटी चीफ से कहती है ये सही नहीं है। पर डेप्यूटी चीफ कहती है इस बंदे पर भरोसा रखो क्योंकि ये जियान को देखकर ही समझ गई थी इस बंदे के पास कई सारे फॉरबिडन टेक्निक्स हैं और ये फील कर रही थी इसके पास डेमन एम्परर का ऑरा भी है। अब ये हुंटियान जियान से कहता है अगर तुम मेरे सौ राउंड को संभाल लिए तो मतलब तुम जा सकते हो उस एरिया में। अब जियान इनसे कहता है अगर आप मेरे तीन मूव ले लिए तो मैं से वैसे भी मैं नहीं जाऊंगा। ये सुनते हुंटियान गुस्सा हो जाती है, ये बंदा अलग ही है क्योंकि ये टियानफेंग क्लैन का सबसे प्राउडी और वैसे भी यंग जनरेशन का लीडर है।
वैसे भी जियान टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता था। अब ये लोग इस ग्राउंड में जाते हैं जहाँ पर बैटल होता है। हुंटियान स्माइल कर रहा था और ये कहता है टाइम वेस्ट मत करो, आओ जल्दी से। अब जियान जैसे अपनी होली फ्लेम निकालता है, ये हुआंग टियान भी थोड़ा सा घबरा जाता है। फेंग कियान भी समझ जियान को सावधान करती है कि ये बंदा सच में काफी ज्यादा पावरफुल है, तो जियान तुम भी सावधान रहना। पर xuner स्माइल करती है, कहती है तुम छोड़ दो ब्रदर जियान पे। अब जियान भी टाइम वेस्ट नहीं करता, ये पांच प्रकार के होली फ्लेम से एक बुद्धा लोटस बना लेता है। हुआंग टियान इससे जो ऑरा फील करता है ये हैरान था। और इस समय जो स्पेस था जहां पर ये लोग फाइट कर रहे थे, हालांकि स्टेबल था शुरुआत में, पर यहाँ पर एक भयंकर लेवल का फ्लक्चुएशन होने लगता है। ये भी सोचने लगता है ये किस प्रकार का पावर है। तो गाइस स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं, और जिन्होंने भी मुझे टेलीग्राम वगैरह पर फॉलो नहीं किया है तो याद से कर लें, और मिलते हैं कल सुबह एक नए Video के साथ। शुभ रात्रि।